आप तक न्यूज को फीस्बूक पर दीख रहे हैं तो लाइक और फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर दीख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या पहुँची 24,942 पर इसले 24 गंटे में 56 मोते जबकी 1490 लोग हुए संक्रमित मुंबई पुलिस में कोरोना वायरस से पहली मौत कंस्टेबल जिंदगी से हारा जंग कोरोना को लेकर केंद्र पर हमलावार तिरनमूल कॉंग्रेस ICMT के दोरे को बताया बे मतलब हर्याना में फसे UP के मज़दूरों को हुई वापसी बसों से भेज जा रहे है घर रोजाना बन रहे एक लाग से ज़्यादा PPE किट 69,000 वेंटिलेटर का दिया ओर कोरोना से जंग में राहत भरी खबर 24 घंटे में बड़े स्रिफ 6 फिसदी पोजिटिफ मरीज संसत भवन में बना कंट्रोल रूम कोरोना संकट पर रखी जाएगी नज़र कोरोना के योद्धा सुरक्षा के साथ दिल्ली पुलिस की मानवता साथ लाख लोगों तक पहुचाया खाना दिल्ली के अस्पताल पर कोरोना का साया डॉक्टर समेत अब तक 29 इस्टाप पोजिटिफ स्रिफ जरूरी प्रोड़क्ट बेच सकेगी ई-कॉमर्स कंपणिया ग्रिहा मंत्रालाई का नया आदेश सराब गुठका और तंबाकू की बिक्री पर अब भी बेन जारी नहीं खुलेगी दुकाने यूपी के मुरादाबाद में पुलिस कर्मी सहे तीन कोरोना पोजिटिफ एक की मौत भोपाल में कोबिट-19 को फिर मिली मात संक्रमित तीसरे आएस अपसर भी हुए स्वस्त समुद्रक के रास्ते पांस दिन का सफर करके चन्नाई से ओडिस सा पहुचे मचवारे प्रसासन ने किया क्वारेंटाइन राची में पहले की तरह दुकाने बंद MHA की नई गाइडलाइन पर राईजर सरकार लेगी फेसला लोगडाउन के दोरान ऑनलाइन भुकतान में 30-30 ग्रावट कोरोना वाइरस पर अभिश्चत सहायता और जानकरी नहीं दे रही पस्तिन बंगाल सरकार केंडर टीम तीन महीने की फीस एक साथ नहीं लेंगे स्कूल बड़ोतरी नहीं करने पर भी विचार सोनिया गांदी ने पीएम मोधी को लिखी चिठी आर्थिक संकट को ठीक करने के लिए दिये पास्त सुजाओ अमेरिका में कोरोना वाइरस से मरने वालों की संख्या 50,000 के पार पहुची